नमस्कार, आपके साथ मैं हूं साक्षी जोशी और आज मैं आपको ये समझाऊंगी कि आखिर राज्य सरकारें ये आरोप क्यों लगा रही हैं कि केंद्र सरकार ने उनके साथ वादा खिलाफी की है, उन्हें धोखा दिया है। GST के मामले को लेकर जो वादा किया था आज केंद्र सरकार नहीं निभा रही है। पर इस वादे को समझने के लिए और इस पूरे विवाद को जानने के लिए आपको पहले समझना होगा कि जब GST लागू हुआ था उससे पहले की स्थिति क्या थी। GST लागू होने से पहले की स्थिति ये थी कि राज्यों में जो भी मैन्युफैक्चरिंग होती थी, जो भी प्रोडक्ट बनता था, उसको एक्सपोर्ट जब दूसरे राज्य में किया जाता था तो एक्सपोर्ट करने वाले राज्य को टैक्स मिलता था और उस टैक्स से उन राज्यों की कमाई होती थी और इसमें खासी कमाई उन राज्यों की होती थी जिन्हें मैन्युफैक्चरिंग स्टेट्स कहा जाता है। GST लागू होने के बाद बदलाव ये आया कि जो GST है उसे आप ऐसे समझिए कि जो मंजिल है वहां तक पहुंचने वाला टैक्स है, यानी डेस्टिनेशन टैक्स कहते हैं। यानी अब ये पूरी स्थिति बदल गई और उलट हो गई, यानी जो राज्य जिनको मैन्युफैक्चरिंग स्टेट्स कह सकते हैं, अगर वो अपना सामान दूसरे राज्य में एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो टैक्स अब कौन कलेक्ट कर रहा है? वो राज्य जहां पर यह सामान पहुंचा। तो नुकसान किसका हुआ? उस राज्य का जिसने एक्सपोर्ट किया। तो GST लागू करने के पहले सभी राज्य सरकारें आखिरकार जब केंद्र सरकार से बातचीत के दौरान मानी थी GST को लागू करने को लेकर, वो एक बड़ी शर्त थी और वो जो शर्त थी वो केंद्र सरकार द्वारा किया गया वादा था। वादा क्या था? केंद्र सरकार ने यह भरोसा दिलाया था राज्य सरकारों को कि GST को इंप्लीमेंट करने के दौरान जो नुकसान खास तौर पर उन राज्य सरकारों को होगा जो मैन्युफैक्चरिंग स्टेट्स हैं, जो पहले कमाई करती थी लेकिन अब उनकी कमाई नहीं हो पाएगी और उससे उनको लॉस होगा, तो केंद्र सरकार अगले पांच साल तक, यानी GST लागू होने के अगले पांच साल तक उन राज्य सरकारों को उस पैसे की भरपाई करेगी। और ये भरपाई करने के लिए एक अलग तरह का खाता बना दिया गया जिसे आप कह सकते हैं GST कॉम्पनसेशन सेस। ये GST कॉम्पनसेशन सेस जो इकट्ठा होगा उसमें से उन राज्य सरकारों को भरपाई के तौर पर दिया जाएगा, यानी मुआवजा। अब केंद्र सरकार ने जो ये वादा किया वो इस आधार पर कर लिया, केंद्र सरकार को ये लगता था, ये मानना था कि आने वाले समय में सभी राज्य सरकारें जो हैं वो 14% रेट से ग्रो करती रहेंगी, यानी उनका जो रेवेन्यू है वो 14% के आधार पर, एक कांस्टेंट रेट के आधार पर ग्रो करता रहेगा। अगर वो 14% रेट के हिसाब से ग्रो नहीं किया तो जितना आपका गैप है वो केंद्र सरकार आपको दे देगी। अब जरा आंकड़ों में समझिए कि किस तरह का वादा किया गया था और कितना उसे निभाया गया। GST के लागू होने के बाद पहला साल था 2017 से 18, कॉम्पनसेशन सेस जो इकट्ठा किया गया इस दौरान वो था बासठ सौ बारह करोड़, लेकिन राज्यों को जो दिया गया वो था इकतालीस हजार एक सौ छियालीस करोड़। यानी केंद्र सरकार की जो कमाई हुई वो ज्यादा थी और उसमें से जो देना पड़ा वो कम देना पड़ा, यानी केंद्र सरकार के पास सरप्लस में कॉम्पनसेशन सेस मौजूद था। अब आ जाइए दूसरे साल पर। अगले साल 2018 से 2019 में इकट्ठा हुआ पिचानवे हजार इक्यासी करोड़, पर राज्य सरकारों को कितना दिया गया? उनहत्तर हजार दो सौ पिचहत्तर करोड़। अब जब तीसरी बार राज्य सरकारों ने केंद्र सरकार से ज्यादा पैसों की मांग की, यानी ज्यादा कॉम्पनसेशन की मांग की, क्योंकि पहले जो दो बार हुआ उसमें कॉम्पनसेशन सरप्लस था केंद्र सरकार के पास और अब राज्य सरकारों को जरूरत थी, तो उन्होंने कहा जब आपके पास सरप्लस था तो आप हमें ज्यादा पैसा दे दीजिए। इस पर केंद्र सरकार ने कहा मेरा पर्स खाली है, बटुआ खाली, we can not give you the money. अब यह समझना जरूरी है कि दिक्कत कहां आ रही है। केंद्र सरकार अपने उस खजाने से इकट्ठा हुआ पैसा नहीं दे सकती जो इस कॉम्पनसेशन सेस के अलावा इकट्ठा हुआ है, यानी नॉन सेस रेवेन्यू में से निकालकर नहीं दे सकती, क्योंकि केंद्र सरकार के ऊपर यह भी बाध्यता है संवैधानिक रूप से कि जितना कुल पैसा इकट्ठा हुआ है उसका बयालीस फीसदी ही वो स्टेट्स के साथ, राज्यों के साथ शेयर कर सकती है। और इसीलिए केंद्र सरकार ने अब अपना पल्ला झाड़ लिया ये कह के कि मेरे पास पैसा नहीं है। अब आप ये सोचेंगे कि शायद ये सब कुछ कोरोना की वजह से हो रहा है और केंद्र सरकार अब इसमें क्या करे। नहीं, ये सब कुछ कोरोना की वजह से नहीं है। ये पिछले एक साल यानी अगस्त 2019 से ही केंद्र सरकार को लगातार नजर आ रहा है कि कॉम्पनसेशन सेस में जो पैसा इकट्ठा होना चाहिए राज्य सरकारों को मुआवजा देने के लिए, उनकी भरपाई करने के लिए, वो घट रहा है। यानी पिछले एक साल से केंद्र सरकार इस घटते हुए पैसे को अपनी आंखों से देख रही थी, तो उस वक्त कोरोना नहीं था। तो ये कमी आने वाली है, ये केंद्र सरकार को एक साल से पता है। और रही बात राज्य सरकारों की, तो राज्य सरकारों की भी कोरोना के पहले के समय से ही आर्थिक हालत ठीक नहीं है। अब ऐसे समय में आप सोचिए कि केंद्र सरकार की जिम्मेदारी क्या होनी चाहिए थी, बजाय इसके कि वो अपना वादा पूरा करती, बजाय इसके कि वो एक समाधान निकालने की कोशिश करती, बजाय इसके कि वो राज्य सरकारों की मदद करती, केंद्र सरकार की सारी कोशिशें इस दिशा में चली गई कि कैसे अपनी जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ा जाए। और ये करने के लिए केंद्र सरकार ने अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल से चर्चा की और उनसे पूछा कि जरा ये पता करके बताइए कि क्या कोई कानूनी बाध्यता हमारे ऊपर होगी अगर हम अपना वादा नहीं निभाते। वादा क्या था? राज्यों को इंप्लीमेंटेशन ऑफ GST ना होने के कारण जो लॉस होगा उसमें उनकी भरपाई करना। तो ऐसी भी खबरें हैं कि अटॉर्नी जनरल ने उन्हें समझा दिया है कि कानूनी रूप से कोई इस पर बाध्यता नहीं है और आप घबराइए नहीं।
हमने तो कहा था कि इंप्लीमेंटेशन ऑफ GST यानी GST लागू होने में जो आपको दिक्कत आएगी, जिसकी वजह से आपको नुकसान होगा, उसमें हम भरपाई करेंगे। कोविड का तो जिक्र था ही नहीं, कोविड तो act of god है। यही सब कारण है जिसकी वजह से राज्य सरकारें, खास तौर पर नॉन bjp स्टेट्स, इसे वादा खिलाफी और धोखेबाजी कह रही हैं। यहां तक कि बिहार के उप मुख्यमंत्री जो कि bjp के नेता हैं सुशील मोदी, बिहार में चुनाव आने वाले हैं तो उसको ध्यान में रखते हुए उन्होंने भी ये बात कह दी है कि अपना वादा ना निभाना ये अनैतिक है। अब एक वाजिब सवाल ये है कि चलिए केंद्र सरकार अगर कुछ नहीं कर रही है, कोई मदद नहीं कर रही है, तो क्या राज्य सरकारें अपनी तरफ से टैक्स स्लैब्स में कुछ बदलाव करके अपनी भरपाई नहीं कर सकती? तो इसका जवाब है कि जी हां, कर सकती हैं, लेकिन यह थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है और मुश्किल होगा। क्यों? क्योंकि अगर टैक्स स्लैब्स में बदलाव किए गए तो टैक्स स्लैब्स में जो बदलाव होंगे वो सीधा-सीधा आपकी जेब पर आने वाला है और आपकी जेब पर आएगा, अपना तो भरपाई कर लेगी राज्य सरकार, लेकिन वो भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनको पता है ऐसा करने से ये पूरा नैरेटिव फैला दिया जाएगा आपके बीच में कि देखिए आपकी राज्य सरकार ने आपका टैक्स बढ़ा दिया, हमने तो इतना कहा था लेकिन राज्य सरकार ने टैक्स बढ़ा दिया। ये तो आपको कोई नहीं बताएगा, ना ही केंद्र सरकार और ना ही हमारी प्यारी मीडिया, कि ये इसलिए किया गया क्योंकि केंद्र सरकार ने अपनी वादा खिलाफी की। तो इसलिए जो राज्य सरकारें हैं वो ये कदम नहीं उठाना चाहती, वो नहीं चाहती कि टैक्स स्लैब्स में बदलाव किया जाए ताकि आपकी जेब पर भारी पड़े। अब समझना ये जरूरी है कि आखिर केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच क्लैश यानी विवाद किस बात का है। तो विवाद दोनों के बीच इस बात का है कि केंद्र सरकार कह रही है कि राज्य सरकारें पैसा उधार लें और उधार भी अपनी अपनी जीडीपी का 5% से ज्यादा ना लें और उसको ब्याज समेत आने वाले समय में जो आपका रेवेन्यू इकट्ठा होगा उसकी मदद से लौटाएं। अब ये जो सुझाव है इससे राज्य सरकारें डरी हुई हैं, क्योंकि उनका डर ये वाजिब है कि ऐसा करने से उनकी बैलेंस शीट जो पहले से ही चरमराई हुई है वो और खराब हो जाएगी, उसमें भूचाल आ जाएगा। तो राज्य सरकारों का यह कहना है कि चूंकि केंद्र सरकार ने तो हमसे वादा किया था, अब आप अपना वादा निभाएं, तो ये जो आप हमें आइडिया दे रहे हैं उधार लेने का, बहुत अच्छा होगा कि अगर ये GST काउंसिल ले ले उधार, यानी GST काउंसिल ले उधार अपने नाम पर, ताकि अगर कोई डिफॉल्ट हुआ तो उसकी भरपाई राज्य सरकारों को ना करनी पड़े, उसकी भरपाई कौन करे? GST काउंसिल खुद। अब इसी को लेकर विवाद है, कोई इसकी जिम्मेदारी लेना नहीं चाहता क्योंकि आने वाले समय में अर्थव्यवस्था कैसी होने वाली है ये सबको साफ दिखाई दे रहा है। कोई सामने सामने आपके सामने कबूल नहीं कर रहा, लेकिन उसको दिख रहा है कि आने वाले समय में भी मुश्किल होने वाली है और इसीलिए उसकी भरपाई कर पाना किसी के भी बस की बात नहीं होगी। अब आप सोचेंगे कि ये राज्य सरकारों को पैसा देना इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, वो हमारी अर्थव्यवस्था में इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों, ये आपको समझना बेहद जरूरी है।
60% of the expenditure is done by the state governments than the central government. तो इसलिए राज्य सरकारों के पास पैसा होना बेहद जरूरी। और अभी रिसेंट एक एसबीआई की जो रिसर्च पेपर आया है उसने भी ये सुझाव दिया है कि अगर आने वाले समय में अपनी अर्थव्यवस्था को ठीक करना है तो बिना किसी शर्त के एकदम त्वरित रूप से राज्य सरकारों को फाइनेंशियल असिस्टेंस केंद्र सरकार को देना होगा। तो ये सब तरह के सुझाव है, सब तरह की स्थिति है जो कि केंद्र सरकार के सामने है, लेकिन वो समाधान निकालने की बजाय अपना वादा तोड़कर राज्य सरकारों के ऊपर ठीकरा फोड़ना चाहती है ताकि राजनीतिक दलों को आने वाले समय में जो भी चुनाव है उसमें उसका फायदा हो सके या दूसरे को उसका नुकसान हो सके। लेकिन इसको अगर हम चुनाव की तरह ना देखें तो देश भर को नुकसान होगा इस तरह के विवाद और क्लैश से। इस वक्त राज्य सरकारों को जरूरत है, आप पूरा पैसा नहीं भी देते हैं, हर बारी आपने पूरा पैसा नहीं दिया, आपके पास सरप्लस हमेशा से था, तो उनकी वाजिब डिमांड ये है कि जब सरप्लस में आपने लिया, जब सरप्लस आपके पास था वो तो आपने हमें अभी नहीं दिया, लेकिन अब जब आप देने की स्थिति में नहीं है तो वो सरप्लस हमें दे दीजिए क्योंकि आज हमें जरूरत है। क्या इस डिमांड में कोई गलती है या कुछ भी गलत है? क्या वादा नहीं निभाना चाहिए? क्या ये इमोरल नहीं है कि आपने पहले जो वादा किया, आपने सबका समर्थन ले लिया, GST का बिल लाकर उसको एक्ट बना दिया, कानून बना दिया, और आज जब उसे साबित करने का, उस वादे को निभाने का समय आया है तो आप act of god कहकर टाल देते हैं। शायद ये देश के लिए ठीक नहीं है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स, रिलेटिव्स में इसे शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये पूरा विवाद समझना बेहद ज़रूरी है। ये सिर्फ विवाद नहीं है, ये आपसे जुड़ी हुई जानकारी है जो वैसे आपको कोई नहीं बताएगा। तो अगर आपको मेरा बताने का अंदाज़ पसंद आया हो तो इस वीडियो को प्लीज़ शेयर करें और यूट्यूब पर साक्षी जोशी मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार, सत्यमेवजयते।